आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके पास कोई भी सैमसंग का फ़ोन है तो आप अपने फ़ोन में फुल स्क्रीन जेस्टर्स यानी कि ये जो आपके नीचे नेविगेशन बटन्स होते हैं इन्हें कैसे हाइड कर सकते हैं और जेस्टर्स को कैसे इनेबल कर सकते हैं। तो आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो आपको उसके लिए ओपन करना है अपने फ़ोन में सेटिंग्स को। तो यहाँ पर हम सेटिंग्स को ओपन कर लेते हैं। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। नीचे आएंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा डिस्प्ले का या फिर डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस। तो आप डिस्प्ले वाले ऑप्शन पर क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने आपके फ़ोन की डिस्प्ले सेटिंग्स आएगी। आपको यहाँ पर इस पेज पर नीचे आना है। यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो आपको मिलेगा एक ऑप्शन नेविगेशन बार। अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिलता है तो आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स में आकर यहाँ पर जो सर्च का ऑप्शन है इस पर क्लिक करिए। यहाँ पर आप सर्च करिए नेविगेशन बार। यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा, इस पर आप क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पर आप इस पेज पर आ जाएंगे तो नेविगेशन बार पर क्लिक करते हैं हम। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर आएंगे आपके सामने दो ऑप्शन। आपका यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट बटन सेलेक्ट रहता है। उसके नीचे आप देख सकते हैं एक ऑप्शन है स्वाइप जेस्टर्स का। तो यहाँ पर आपको ये जो सर्कल है इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर फुल स्क्रीन जेस्टर्स आपके फ़ोन में इनेबल हो जाएगा। नीचे आप देख सकते हैं नेविगेशन बटन्स हाइड हो चुके हैं। तो यहाँ पर अगर आपको इन्हें यूज़ करना नहीं आता है तो यहाँ पर आप देख लीजिए, अगर आप बैक आना चाहते हैं तो आपको लेफ़्ट साइड से इस तरह से राइट साइड करना है। इस तरह से लेफ़्ट से राइट करेंगे तो यहाँ पर आप बैक हो जाएंगे। और यहाँ पर रिसेंट ऐप्स के लिए आपको जो यहाँ पर आपको ये लाइन दी गई है बीच में इस तरह से ऊपर करके रखना है और आप रिसेंट ऐप्स इस तरह से ओपन कर सकते हैं। होम पे आने के लिए आपको सीधा नीचे से ऊपर की तरफ स्वाइप करना है और इस तरह से आप होम पेज पर आ जाएंगे, यानी कि अपने फ़ोन की होम स्क्रीन पर आ जाएंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।